कि हम सबसे पहले पैन हीट करेंगे उसमें कुछ ब्रेड हम टोस्ट करने डाल देंगे हल्का टोस्ट करना है हमको एक साइट से हल्का टोस्ट होने के बाद दूसरे साइट पलट देना है टोस्ट हो गया है अब इन गयाज बंद कर देंगे अब तंडा होने के बाद इसका कॉर्णर हम कट कर लेंगे अलग निकाल देंगे इसको कि अब कि कर चुते चुटे चुटे टा पार्ट राट कर लेंगे हम फोटोच चुटए चुटा कर लेंगे ताकि है मिक्सर में इसले से हम इसको पीस सके मिक्सर में हम हलका ही को पीसेंगे दरदरण कि ब्रेट क्रम ग्रेडी हो गया है हम इसको आलू टिकी या किसी भी वेज कटलेट में हमको यूज करना होता है यूज कर सकते हैं इसको